हेलो दोस्तों, तो अगर आप सामसंग टीव में एनरजी सेव करना चाहते हैं और इसके लिए वोरिड हैं कि कैसा सेव करेंगे तो इसके लिए मैं आपको चार टीप्स पोवाइड कर रहा हूँ इसे यूज़ करके आप Samsung TV का energy consumption को कम कर सकते हैं वैसे informative वीडियो के लिए इस चैनल को subscribe करें तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करनी है home page पे जानी है इसके बाद setting में जानी है और यहाँ पे आप देख पाएंगे आपको मिलेगा energy saving solution तो आपको जानी है right के तरफ जाएं और यह options को देख सकते energy saving solution तो जैसे ही आप आउन करेंगे यह आपका TV के brightness को कम कर देगा और इस परकार आपका क्या करता है यह energy save करता है तो यह रहाँ first तरीका second जो तरीका मैं बता रहा हूं इसके लिए all setting में जानी है और आपको जानी है general and privacy यहाँ पर जानी है intelligent mode और adaptive picture में जाकर के आपको optimized options को on कर देना है यह क्या करता है आपका real time पे आपका ambient light condition और आपका किस टाप का content आप देख रहे हैं उसके basis पे brightness को optimize करता है और आपको energy consumption को कम कर देता है तो यह आपको OLED and new quality में ही सिर्फ यह options देखने को मिलेगा थर्ड जो तरीका है इसके लिए आपको power and energy saving में जानी है और यहाँ आप देख सकते हैं आपको brightness optimization है यह क्या करता है आपको ambient light condition के ऊपर आपको brightness को adjust करता है इवेन आप यहाँ पे खुद भी आप minimum maximum brightness को adjust कर सकते हैं as per your choice तो यह था थर्ड तरीका फॉर्थ जो है वह भी मैं बताऊंगा तो यह तीसरा आप उन्हें देखा फर्ष्ट जो यह आप energy saving solution आप यहाँ से भी adjust कर सकते हैं आपको पहले बता चुका हूं फॉर्थ जो आपको मैं बता रहा हूं दर्ड इस motion lighting यह क्या करता है power consumption को reduce करता है motion sensitive brightness control करके तो अगर आपका room का कोई motion या को moment नहीं हो रहा है तो यह क्या करेगा automatically जो है आपका टीवी की brightness को dim कर देगा या फिर कम कर देगा और इस परकार आपका टीवी गा energy consumption को कम करेगा तो यहाँ पर आपको चार तरीके बताएं इस तरीके को यूज़ करके आप energy consumption को save कर सकते हैं reduce कर सकते हैं मुईत करता हूं वीडियो पसंद आई होगी thank you so much